TV reality show Bigg Boss 16 इन दिनों सुर्खियों में बना हुआ है। घर में एक तरफ जहां काफी लड़ाई झगड़े देखने को मिल रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ एक लव एंगल भी सामने आया है, जो Gautam Vig और Soundarya Sharma के बीच देखा जा रहा है। हाल ही में दोनों को बाथरूम में कोजी होते हुए देखा गया, जिसको लेकर वीकेंड का वार में Karan Johar ने दोनों को काफी खरी खोटी सुनाई। Karan Johar ने इस हफ्ते घर में कई दिलचस्प टास्क करवाए, साथ ही घर वालों की जमकर क्लास भी लगाई। इस दौरान उन्होंने गौतम और सौंदर्या के रिश्ते को लेकर कई खुलासे किए और उनके बाथरूम में कोजी होने वाली बात पर भी ताने मारे। करण गौतम से कहते हैं कि वो एक धोखेबाज हैं और सौंदर्या के अलावा घर में तीन और लड़कियों पर भी नजर गड़ाए हुए हैं। करण यही नहीं रुकते, वो उनसे कहते हैं कि उनका माइक को बाथरूम के अंदर ले जाना गलत था, ये सीधे तौर पर सौंदर्या का अपमान था और उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसके साथ ही उन्होंने गौतम और सौंदर्या के रिश्ते को भी फेक बताया। इसके बाद अर्चना गौतम से अकेले में बात करती नजर आई। अर्चना उन्हें कहती हैं कि वो ये सब बंद कर दें और सौंदर्या के पीछे जाने के बजाय खुद पर ध्यान दें। दूसरी तरफ अर्चना सौंदर्या से भी ये कहती नजर आती हैं कि गौतम ने एक बार उनसे कहा था कि अगर कोई हॉट वाइल्ड कार्ड आती है तो वो उसे किस करके सौंदर्या को जेलस फील करवाएंगे। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि इन सब बातों के बाद क्या गौतम और सौंदर्या का रिश्ता आगे बना रहता है या फिर नहीं। वैसे इस स्टोरी को लेकर आपका क्या है कहना, हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। साथ ही अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और Bigg Boss 16 से जुड़ी अपडेट्स लगातार पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।